नमस्कार, आप देख रहे हैं Mass Comm Junction. दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे web series the broken news की। जी हाँ, ZEE5 पर यह Web Series स्ट्रीम कर रही है और आजकल काफ़ी सुर्खियां बटोर रही है। Vinay Waikul के निर्देशन में बनी यह Web Series, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है Jaideep Ahlawat, Sonali Bendre और Shriya Pilgaonkar ने। दरअसल Press के असली चेहरे से रूबरू करवाती यह web series British TV show Press का Indian adaptation है। हालांकि Web Series में जिन भारतीय प्रसंगों का जिक्र किया गया है वो वर्तमान परिदृश्य के हिसाब से, वर्तमान सिनेरियो के हिसाब से बिल्कुल सटीक बैठते हैं। The Broken News कहानी है दो न्यूज़ चैनल्स आकाश भारती और जोश 24/7 की। दोनों चैनल्स में कड़ी प्रतिस्पर्धा है। जोश 24/7 के एडिटर और स्टार एंकर Jaideep Ahlawat यानी दीपांकर सान्याल खबरों को कहानियों के रूप में परोसने में विश्वास रखते हैं, उन्हें सनसनी बनाकर पेश करने में विश्वास रखते हैं। दीपांकर का चैनल टीआरपी के मामले में सभी न्यूज़ चैनल से आगे है और रेवेन्यू जनरेट करने में इसका कोई सानी नहीं है, इसका किसी से कोई मुकाबला नहीं है। चैनल का मकसद केवल व्यूवरशिप बढ़ाने और रेवेन्यू जनरेट करने पे है, चाहे फिर इसके लिए पत्रकारिता के नियम, कायदे, कानून और उसूलों को ताक पर ही क्यों ना रखना पड़े। दूसरी तरफ आवाज़ भारती के एडिटर Sonali Bendre यानी अमीना कुरैशी इंपॉर्टेंस देती हैं एथिक्स को। वो एथिक्स के लिए पत्रकारिता करती हैं और बाकी लोगों को भी ऐसा ही करने के लिए कहती हैं। तभी तो टीआरपी की रेस में पिछड़ने के बावजूद वह सनसनीखेज खबरों का प्रसारण नहीं करती और अपने साथियों को भी ऐसा कहती है। वह सनसनी पैदा करने के बजाय पहले फैक्ट्स को वेरीफाई करती है और उसके बाद खबरों को दिखाती है, उनको दर्शकों तक पहुंचाती है। अगर बात अदाकारी की की जाए तो फिल्म के सभी मुख्य किरदारों ने अपने अभिनय के साथ न्याय किया है। हमेशा की तरह Jaideep Ahlawat यानी दीपांकर सान्याल ने न्यूज़ एंकर की भूमिका को बड़े शानदार तरीके से निभाया है और वो इस भूमिका में जचते भी हैं। न्यूज़ ऑफिस में एक कड़क बॉस, एक स्टार न्यूज़ एंकर का स्टारडम, लेकिन अपने निजी जीवन में अपने बेटी के साथ, अपनी फैमिली में उसका एक अलग चेहरा आपको दिखता है और ये सारी भावभंगिमाएं अपने चेहरे पर वो बड़े अच्छे तरीके से उतारते हैं। पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ के इस ट्रांजिशन को जो उनके रोल में दिखाया गया है, उन्होंने बखूबी इसको जिया है। Sonali Bendre का कमबैक भी शानदार रहा है और उन्होंने अपनी भूमिका के साथ न्याय किया है। जब वो बात एथिक्स की करती हैं तो उनके चेहरे से क्रेडिबिलिटी झलकती है और वो विश्वास उनके चेहरे पे नजर आता है। अपनी निजी ज़िंदगी में चल रही उठापटक के बावजूद उनके चेहरे पर वो भाव नहीं आते और अपनी एथिक्स वाली जर्नलिज्म जारी रखती हैं, अपनी टीम का लगातार हौसला बढ़ाती हैं, जो बाकी टीम मेंबर्स के लिए भी सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन का काम करता है। इन्हीं दो अहम किरदारों के बीच एक और किरदार है जिसने बहुत प्रभावित किया है, वो है Shriya Pilgaonkar यानी राधा भार्गव का। राधा भार्गव आवाज़ भारती की तेज़ तर्रार रिपोर्टर हैं और जीवन में कुछ करना चाहती हैं। श्रेया अपनी रूममेट और एक न्यूज़ चैनल की फौजी पत्रकार जूलिया अल्वारिस की रहस्यमय परिस्थितियों में हुई मौत के पीछे के कारणों को तलाशती है और वो अपनी मिशनरी जर्नलिज्म के जरिए अलग अलग चीज़ों को सामने लाती है। इसी कहानी के पीछे जब वो जाती है तो उसके हाथ एक बहुत बड़ी स्टोरी लगती है, जिसका खुलासा वो इस फिल्म में करती है, इस Web Series में करती है। सीरीज़ में डायलॉग भी काफ़ी अच्छे लिखे गए हैं। कई डायलॉग तो ऐसे हैं जिन्हें आप Web Series देखते वक्त वीडियो को पॉज करके उसको 10 सेकंड पीछे ले जाकर दोबारा से उस डायलॉग को सुनना चाहेंगे। जैसे राधा भार्गव अपनी कलीग से कहती है, you can either be a good reporter और you can have a good life. दोनों साथ नहीं चल सकते। पत्रकारिता के विद्यार्थियों के लिए सीख है कि जब आप पत्रकारिता ज्वाइन करते हैं, जब जर्नलिज्म के प्रोफेशन को ज्वाइन करते हैं, तो आपको बहुत सी चीज़ों से समझौते करने पड़ेंगे, चाहे वो फैमिली है उसके लिए समय देना है, और आपकी स्टोरी जिस पर आप काम कर रहे हैं या मिशनरी जर्नलिज्म कर रहे हैं, इसके लिए वो समय आपको निकालना पड़ेगा। तो काफ़ी चैलेंजिंग है। इस डायलॉग के जरिए राधा भार्गव यानी Shriya Pilgaonkar ने दर्शाया है। जोश 24/7 के स्टार एंकर दीपांकर सान्याल का ये डायलॉग कि मैं सिर्फ न्यूज़ डिलीवर नहीं करता, टीआरपी डिलीवर करता हूँ, ये दर्शाता है कि न्यूज़ चैनल्स में टीआरपी को लेकर कितनी अंधी दौड़ मची हुई है और टीआरपी के लिए या एक दूसरे को पीछे छोड़ने की होड़ में वो क्या कर सकते हैं, किस हद तक गुजर सकते हैं, ये इस फिल्म में आपको देखने को मिलेगा और ये इस डायलॉग के जरिए दर्शाया गया है। एक सीन में दीपांकर सान्याल आवाज़ भारती की रिपोर्टर राधा भार्गव से कहता है कि कॉलेज की कैंटीन से बाहर आ जाओ, बाहर की दुनिया आइडियल्स पे नहीं डील्स पे चलती है। ये डायलॉग दर्शाता है कि किस तरह से खबरों की सौदेबाजी होती है, कैसे खबरें खरीदी जाती हैं, कैसे सोर्सेज जुटाए जाते हैं पैसे ले का लेन देन करके, ये सब चीज़ों को दर्शाता है। और ये डायलॉग जो है अपने आप में बहुत ही भारी डायलॉग हैं, बड़े डायलॉग हैं, जिनके पीछे बहुत चीज़ें छुपी हुई हैं जो एक पत्रकारिता के विद्यार्थी को समझनी चाहिए। अब हम बात करते हैं कि पत्रकारिता के विद्यार्थियों के लिए खासकर ये सीरीज़ क्यों महत्वपूर्ण है और कौन से ऐसे बिंदु हैं जिनके बारे में उनको इससे जानकारी मिल सकती है, उनके कॉन्सेप्ट क्लियर हो सकते हैं और उनके आम जीवन में जब वो पत्रकारिता करेंगे, उनका जो प्रोफेशन है उसमें काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी अगर वो इस सीरीज़ को देखते हैं। पत्रकारिता की दुनिया में आजकल क्या चल रहा है, क्या ट्रेंड है, किस तरह की खबरें, कैसे उन खबरों को तैयार किया जाता है, चैनल्स में क्या होड़ लगी हुई है, कैसे एक दूसरे को पीछे छोड़ते हैं और टीआरपी का उसमें क्या रोल है, एडिटोरियल फ्रीडम और मीडिया ओनरशिप जो है, यानी उस चैनल का जो मालिक है और चैनल का जो एडिटर है उसके संबंध कैसे हैं, क्या कोई एडिटोरियल फ्रीडम एडिटर को है या खबरें वही बनती हैं जो चैनल का मालिक कहता है। ये सब चीज़ें बहुत ही ख़ास हैं मीडिया जगत के लिए, तो इन सबको आपको बारीक से देखने का मौका मिलता है इस Web Series में।
आपको पता लगता है कि मीडिया लिटरेसी कितनी ज़रूरी है। जब मीडिया एजेंडा सेट करता है, जब मीडिया फेक न्यूज़ डिलीवर करता है, तो वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है मीडिया लिटरेसी की। तो as a student, as a student of journalism आपको पता होना चाहिए कि मीडिया लिटरेसी की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है किसी भी डेमोक्रेटिक सिस्टम को स्ट्रेंथन करने के लिए, मजबूत करने के लिए। उन सब चीज़ों को आप करीब से देख पाएंगे इस Web Series में। साथ ही खोजी पत्रकारिता, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म में कई स्टूडेंट्स अपना करियर बनाना चाहते हैं। उन्हें अच्छा लगता है कि वो कोई स्टिंग ऑपरेशन करें, लेकिन उन्हें समझ आएगा कि खोजी पत्रकारिता की चुनौतियाँ क्या हैं, कितना मुश्किल है खोजी पत्रकारिता करना। आपको जान हथेली पर रखकर खोजी पत्रकारिता आप करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम ये कह सकते हैं कि The Broken News relevant issues पर बनी एक शानदार Web Series है जिसे हम सभी को देखना चाहिए, न केवल मीडिया जगत के विद्यार्थियों के लिए, मीडिया प्रोफेशनल्स के लिए, बल्कि कॉमन मैन के लिए भी इसे देखना उतना ही मायने रखता है। मीडिया पब्लिक ओपिनियन बनाता है और पब्लिक ओपिनियन से पॉलिसीज बनती हैं। अगर मीडिया किसी खास एजेंडे के तहत काम करेगा तो पब्लिक ओपिनियन भी फेक बनेगी और पॉलिसी भी फेक होंगी। आप भी ये Web Series देखिए और समझने की कोशिश कीजिए कि यह आपके जीवन के कितना करीब है और आपके जीवन को कितना प्रभावित करती है। इसी के साथ अब हम आपसे विदा लेते हैं। आप देखते रहिए Mass Comm Junction. धन्यवाद।